कोई भी इंडक्शन मोटर स्टार्ट होते ही अपनी नॉर्मल लिमिट से 5 से 10 गुना ज़्यादा करंट क्यों लेती है, इसी बारे में आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो चालू करते हैं फिर। और जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ना, बेटे तुम्हें तो श्राप है मेरा, तुम्हारे घर में जितनी भी इंडक्शन मोटर है ना, सबके कंडेंसर एक साथ उड़ जाएं। बशर्ते तुम अपने घर में हर जगह पे यूनिवर्सल मोटर और 3 phase motor का यूज़ ना करते हो। <laughs> तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल को, हाँ साथ में घंटी भी दबा दो, और वीडियो अगर अच्छा लगे तो उसको लाइक भी कर दिया करो। चलो अब अब मैं तुम्हें कोई बेकार का एग्जाम्पल नहीं देने वाला कि किसी चीज़ को शुरू करने में हमें ज़्यादा ताकत लगानी पड़ती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम साइकिल चलाएं तो शुरुआत में हमें ज़ोर से पैडल मारने पड़ेंगे, उसके बाद हम आराम आराम से पैडल मार के भी साइकिल को चला सकते हैं। मैं ऐसा कुछ नहीं बोलूँगा, और ना ही मैं ये बोलूँगा कि जब हम मोटर को स्टार्ट करते हैं ना, तब उसमें ना स्लिप की वैल्यू काफ़ी हाई होती है, इसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा करंट सप्लाई से लेती है। ये तो बाकी लोगों ने अपनी वीडियोज़ में बोला ही हुआ है ना। मैं तुम्हें थोड़ा थ्योरेटिकली इस चीज़ को समझाने की कोशिश करूँगा, बस पूरा देख लेना वीडियो को, अच्छे से समझ जाओगे। मान लो एक इंडक्शन मोटर है, यह है उसका स्टेटर, ये उसमें दे दी हमने 3 फेज का सप्लाई, ठीक है। यहाँ पे हो गया तुम्हारा रोटर। अब यहाँ पे कुछ बातों का ध्यान रखना ज़रूरी है। पहली चीज़, किसी भी कंडक्टर के अंदर करंट को बनाने के लिए हमें चाहिए चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड। मान लो कोई भी रिंग है, अगर इसके अंदर तुम्हें करंट को बनाना है तो इसके आसपास तुम्हें मैग्नेटिक फील्ड को चेंज करना पड़ेगा। अब वो कैसे भी चेंज हो सकता है, चाहो तो वो ऑक्सीलेट कर सकता है, मतलब नॉर्थ साउथ नॉर्थ साउथ ऐसे चेंज हो सकता है, या फिर इसके आसपास वो घूम सकता है, रोटेट कर सकता है। इन दोनों ही कंडीशंस के अंदर किसी भी रिंग के अंदर, किसी भी कंडक्टर के अंदर करंट बनना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखो, जितनी तेजी से मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है उतना ही ज़्यादा करंट किसी भी कंडक्टर के अंदर बनता है। मतलब अगर यहाँ पे एक सेकंड में बहुत ज़्यादा बार अगर मैग्नेटिक फील्ड रोटेट करना या फिर आगे पीछे ऑक्सीलेट करना शुरू कर दे तो इस रिंग के अंदर और भी ज़्यादा करंट बनेगा। तो करंट डिपेंड करता है चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड पे। अब देखो, मान लो तुमने अभी अभी सप्लाई को ऑन किया है, अब ऑन करते ही क्या होगा, जो तुम्हारी मोटर की सिंक्रोनस स्पीड है, जो मैग्नेटिक फील्ड की स्पीड है, वो तुरंत ही अपनी मैक्सिमम पे आ जाएगी, क्योंकि यहाँ पे किसी चीज़ को मैकेनिकली नहीं चला रहे हैं कि धीरे धीरे उसको हम स्टार्ट कर रहे हैं। यहाँ पे तो जैसे ही करंट अंदर गया तुरंत यहाँ पे तुम्हारा मैग्नेटिक फील्ड रोटेट करना शुरू कर गया। तो शुरुआत में हम उसकी स्पीड मान लेते हैं वही 1500 आरपीएम। लेकिन क्योंकि जो रोटर है वो एक मतलब मैकेनिकल चीज़ है, एक भारी भरकम चीज़ है जो कि तुरंत से स्टार्ट नहीं हो सकती, इसको स्टार्ट होने में थोड़ा टाइम लगेगा इनर्शिया की वजह से, ठीक। तो यहाँ पे क्योंकि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बहुत ही तेज़ी से एकदम चेंज होना शुरू हो गया। अब रोटर के अंदर क्या होता है, इसके अंदर होता है कंडक्टर्स, जिसको हम बोल सकते हैं वाइंडिंग होती है, मतलब मोटे मोटे कंडक्टर की, मोटी मोटी एल्यूमिनियम की छड़ों की वाइंडिंग होती है। अब क्योंकि यहाँ पे तुम्हारे स्टेटर का मैग्नेटिक फील्ड बहुत ही तेजी से घूम रहा है, बहुत ही तेजी से चेंज हो रहा है, तो तुम्हारे रोटर के जो कंडक्टर्स हैं उनके अंदर करंट बनना शुरू होगा, और उस करंट की वैल्यू जैसे ही तुम मोटर को स्टार्ट करते हो उस वक्त सबसे ज़्यादा हाई होती है। पता है क्यों? क्योंकि रोटर रुका हुआ है, रोटर है बिल्कुल जीरो वेलोसिटी पे। और एक बात और ध्यान रखो, किसी भी इंडक्शन मोटर के अंदर रोटर के जो घूमने की डायरेक्शन होती है ना, वो हमेशा मैग्नेटिक फील्ड की ही डायरेक्शन में होती है। अगर मैग्नेटिक फील्ड फिलहाल इस तरफ घूम रहा है ना तुम्हारा, तो रोटर भी इसी तरफ घूमेगा।
अब ज़रा सोच के देखो, अगर दो चीज़ें एक ही तरफ भाग रही हैं तो उनकी जो रिलेटिव स्पीड है वो कम हो जाएगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई ट्रेन है, मान लो यहाँ से वहाँ तक भाग रही है 100 की स्पीड पे, और अगर तुम उसके पास में कोई बाइक चलाना शुरू कर दो 60 की स्पीड पे, तो तुम्हारी जो रिलेटिव स्पीड है वो रह जाएगी 40 किलोमीटर पर आवर, क्योंकि जब भी दो चीज़ एक ही डायरेक्शन में चलती है तो उनकी जो रिलेटिव स्पीड है वो माइनस हो जाती है। तो यहाँ पे जो रिलेटिव स्पीड है वो होगी 40। ऐसा ही सेम यहाँ पे होता है, क्योंकि रोटर और मैग्नेटिक फील्ड एक ही डायरेक्शन में घूम रहे हैं तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड है रोटर के घूमने के बाद वो माइनस हो जाएगी। लेकिन अभी रोटर जो है बिल्कुल रुका हुआ है, जीरो स्पीड पे है। तो शुरुआत में जब तुम मोटर को स्टार्ट करते हो उस वक्त जो मैग्नेटिक फील्ड की रिलेटिव स्पीड होती है रोटर के मुकाबले वो सबसे ज़्यादा हाई होती है, ठीक। और इस हाई स्पीड की वजह से यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड बहुत ही तेज़ी से चेंज हो रहा है, तो यहाँ पे रोटर के अंदर बहुत ही हैवी करंट बनेगा, बहुत ज़्यादा ताकतवर करंट बनेगा। अब यहाँ पे ज़रा ध्यान दो, इसका एक मैग्नेटिक फील्ड होगा तुम्हारे स्टेटर का, अब यहाँ पे एक और मैग्नेटिक फील्ड बनेगा जो कि होगा रोटर का। क्यों? क्योंकि रोटर के अंदर बन रहा है करंट, तो इस करंट का अपना एक अलग से मैग्नेटिक फील्ड होगा, क्योंकि तुम्हें ये बात मालूम होनी चाहिए कि जहां भी करंट है वहां पे मैग्नेटिक फील्ड होना ही है। तो यहाँ पे एक बहुत ही हैवी करंट रोटर के अंदर है, उसकी वजह से एक बहुत ही हैवी मैग्नेटिक फील्ड, बहुत ही ताकतवर मैग्नेटिक फील्ड रोटर के अंदर बनना शुरू हो जाता है, जो कि स्टेटर के मैग्नेटिक फील्ड से अलग है। याद रखना, यहाँ पे एक अलग मैग्नेटिक फील्ड है रोटर का और स्टेटर का एक अलग से मैग्नेटिक फील्ड है। अब इसके मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन जो है ना रोटर के मैग्नेटिक फील्ड की, वो तुम्हारे स्टेटर से उल्टी डायरेक्शन में होगी। अब इसकी डायरेक्शन उल्टी है इससे, इसका मतलब तुम्हारे रोटर का मैग्नेटिक फील्ड तुम्हारे स्टेटर के मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल करने की कोशिश करेगा, इसको कम करने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये इससे उल्टी डायरेक्शन में है। और तुम्हारा जो रोटर है वो अपने मैग्नेटिक फील्ड को मेंटेन करने के लिए, उसे बनाए रखने के लिए ज़्यादा करंट सप्लाई से उठाना शुरू कर देगा। यहाँ पे बात को ध्यान से समझो, तुम्हारे स्टेटर ने मैग्नेटिक फील्ड को घुमाया, उसकी वजह से रोटर के अंदर करंट बनना शुरू हो गया, और उस करंट ने अपना रोटर का खुद का एक मैग्नेटिक फील्ड बनाया, जो कि पहले वाले मैग्नेटिक फील्ड के, यानी कि तुम्हारे स्टेटर के मैग्नेटिक फील्ड के उल्टी डायरेक्शन में था। तो इसके मैग्नेटिक फील्ड ने इसके मैग्नेटिक फील्ड को कैंसिल करना चाहा, लेकिन तुम्हारा स्टेटर नहीं चाहता कि उसका मैग्नेटिक फील्ड कम हो, कमजोर पड़े, तो अपने मैग्नेटिक फील्ड को ज़्यादा ताकतवर करने के लिए, यानी कि इसका विरोध करने के लिए, ये ज़्यादा करंट सप्लाई से उठाता है। और यही वजह है कि तुम्हारा जो स्टार्टिंग में मोटर ज़्यादा करंट सप्लाई से लेती है। अब मान लो मोटर स्टार्ट हो चुकी है, इसका तुम्हारा आरपीएम था 1500, तुम्हारा सिंक्रोनस स्पीड थी 1500। अब मान लो रोटर की स्पीड हो चुकी है 500 आरपीएम, वो भी एक ही डायरेक्शन में, तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड है वो कितनी हो जाएगी, 1500 माइनस 500, क्योंकि एक ही दिशा में है। तो यहाँ पर रिलेटिव स्पीड हो जाएगी 1000। यानी कि अगर अब देखा जाए 1000 के आरपीएम पे, तो रोटर के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड है वो पहले के मुकाबले कम तेजी से चेंज हो रहा है। पहले 1500 की स्पीड पे चेंज हो रहा था, अब 1000 की स्पीड पे हो रहा है। तो यहाँ पे जो रोटर है वो एक कमजोर मैग्नेटिक फील्ड उसका बनना शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो करंट है वो कमजोर पड़ना शुरू हो जाएगा और उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी कमजोर पड़ना शुरू हो जाएगा। और अगर इसका मैग्नेटिक फील्ड कमजोर पड़ेगा तो ये इस वाले के मैग्नेटिक फील्ड का कम विरोध करेगा, तो उसकी वजह से कम करंट सप्लाई से उठाएगा।